गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर थ्री की एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे। चैप्टर थ्री हमने पढ़ा था जिसका नेम था my sense organs. I hope आपको वो चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। So let's start exercises. First one exercise is that tick the correct option. आपको करेक्ट ऑप्शन टिक करना है। Which part of our body is more sensitive? हमारी बॉडी का कौन सा पार्ट ज़्यादा सेंसिटिव होता है, ज़्यादा नाजुक होता है? हैंड्स, लेग्स या फिंगर टिप्स? तो कौन सा करेक्ट ऑप्शन है इसका? C, that is finger tips. और एक और होता है टंग। टंग भी हमारी एक पार्ट, बहुत मोस्ट सेंसिटिव पार्ट होती है। Second, which system do blind people use to read? Blind people, अंधे लोग कौन सा सिस्टम पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं? ब्रेल, लुइस या लुइस ब्रेल? कौन सा सिस्टम इस्तेमाल करते हैं? Braille system. और ब्रेल सिस्टम किसने डिस्कवर किया था? लुइस ब्रेल ने। कौन सी सन में? 1824 में। Next, which is the largest sense organ? हमारी बॉडी का लार्जेस्ट Sense Organ कौन सा होता है? आईज, नोज या स्किन? स्किन, क्योंकि हमारी पूरी बॉडी किससे कवर अप है? स्किन से। So skin is the largest sense organ. Next, nose helps us to detect all types of blank. हमारी जो नोज होती है वो सारे प्रकार की क्या चीज़ें पहचानने में मदद करती है हमारी? साउंड्स, आवाज़ें, ऑर्डर्स, स्मेल जो होती हैं, अच्छी स्मेल या बुरी स्मेल, या बोथ ए एंड बी। अब नोज़ है तो नोज़ किसमें? सूंघने में काम आती है ना। अच्छी स्मेल है या बुरी स्मेल है उसको सूंघने में हमारी मदद करती है। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? B. Blind people can read using their sense of blank. जो अंधे लोग होते हैं तो वो देख नहीं सकते, तो वो कौन सा सेंस इस्तेमाल करते हैं? साइट, देखने का, तो देखने का तो इस्तेमाल करेंगे नहीं। टच, छूने का, टेस्ट, स्वाद लेने का। तो वो टच, टच करके चीज़ों को पहचानते हैं और समझते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारी fill in the blanks with the words given in the box. Box में जो वर्ड्स दे रखे हैं उन्हें आपको फिलअप करना है। So let's start. First one is the sense organs contain many blank. हमारे जो Sense Organs होते हैं उनके अंदर बहुत सारी क्या होती हैं? नर्व्स। क्या होती हैं? नर्व्स, नसें होती हैं। Our whole body is covered with blank. हमारी पूरी बॉडी किससे कवर अप है, किससे ढकी हुई है? स्किन से। Next, blind people use their finger tips to read and blank. जो ब्लाइंड पीपल होते हैं वो अपनी फिंगर टिप्स का इस्तेमाल पढ़ने में और लिखने में यूज़ करते हैं। तो राइट Touching a pet gently is a blank touch. किसी भी पेट को प्यार से टच करना कैसा टच है? अच्छा टच है या बुरा टच है? अच्छा टच है ना। हम किसी पेट को प्यार से जेंटली स्मूथली टच कर रहे हैं, that is a good touch. Blank are the organ of hearing. सुनने का ऑर्गन, सुनने का अंग कौन सा होता है हमारे पास? Ears. So ears are the organ of hearing. Now let's go to the next exercise, that is true false. Write T for true and F for false statements. यहाँ कुछ स्टेटमेंट से रखे हैं, यू हैव टू टेल कौन से फॉल्स हैं और कौन से ट्रू हैं। So let's start. We have 10 sense organs. क्या हमारे पास, हमारे पास 10 Sense Organs होते हैं? नहीं, that is false. We have 5 sense organs. हमारे पास कितने Sense Organs होते हैं? 5 sense organs. Next, bad touch makes us fearful. जो बुरे टच होते हैं, बुरे स्पर्श होते हैं, वो हमें डरावना महसूस कराते हैं ना, तो that is true. Next, nose is the sense organ of sight. नाक हमारी देखने का अंग होता है, देखने की ज्ञानेंद्रिय होती है? नहीं, that is false. Nose is the sense organ of smell. Smell का ज्ञानेंद्रिय होती है। We should be sensitive towards differently abled people. हमें डिफरेंटली एबल्ड पीपल के प्रति सेंसिटिव होना चाहिए। Yes, true. Differently abled people lead an easy life. जो डिफरेंटली एबल्ड पीपल होते हैं, क्या उनका जीवन सरल होता है? नहीं, उनके जीवन में कुछ कठिनाइयाँ होती हैं, लेकिन जो लोग उन कठिनाइयों को पार करके एक अपनी लाइफ में बहुत सारे अचीवमेंट्स पा लेते हैं, ऐसे लोग भी बहुत कुछ कर सकते हैं। So these are some exercises of chapter 3. I hope आपको ये सारी एक्सरसाइजेस समझ में आई हों। ओके बच्चों, बाय बाय।